नमस्कार। कुछ लोग कहते हैं सर हमारा अंदर कॉन्फिडेंस नहीं रहता है, एक आत्मविश्वास नहीं रहता। लेकिन क्या आपको पता है, कुछ लोग ऐसे होते हैं ना जो खुद की हरकतों के कारण, खुद की आदतों के कारण अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस खोते हैं, अपना आत्मविश्वास खोते हैं। और पता है, जब सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं होता है, जब आत्मविश्वास नहीं होता है, तो पता है आपको, कोई भी कार्य आपका सक्सेस नहीं होता है, कोई भी कार्य आप, कोई भी वर्क आप स्टार्ट नहीं कर पाते। तो अधिकतर लोगों की यही प्रॉब्लम होती है, कहते हैं सर हमारा अंदर एक कॉन्फिडेंस नहीं रहता, सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं रहता। कैसे रहेगा? आपकी हरकतें तो ऐसी हैं, आपकी आदतें तो ऐसी है। कुछ लोग है ना, स्वयं की आदतों के कारण ही उनका कॉन्फिडेंस लूज कर देते हैं, उनका कॉन्फिडेंस खत्म कर देते हैं। तो ये ऐसी कौन सी आदतें हैं जिनकी वजह से आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस खत्म होता है, आपका आत्मविश्वास खत्म होता है? वो आदतें आज अपन जानेंगे, वो आदतें क्या हैं आप ये देखिए। सबसे पहले तो जो लोग खुद पर संदेह करते हैं, खुद पर डाउट करते हैं, उन व्यक्ति का कॉन्फिडेंस कभी भी हाई नहीं रहता है, हमेशा लो ही रहता है। बस कोई भी कार्य किया, अरे यार ये कार्य होगा या नहीं होगा, यार ये कार्य हो सकता है या नहीं हो सकता, पहले ही आप अपने अंदर लो कॉन्फिडेंस पैदा कर रहे हो, संदेह पैदा कर रहे हो कि यार ये हो सकता है नहीं हो। जब ये शुरुआत में कोई भी वर्क हाथ मिले तो हाँ ये हो सकता है, I will do it, मैं इसे करके दिखाऊंगा, तो, तो ये होता है आपके अंदर कॉन्फिडेंस शो होना। ब-, बाकी क्या है, खुद पे ही संदेह कर रहे हो, यार ये मेरे से हो पाएगा नहीं हो पाएगा, या मैं कर पाऊंगा नहीं, व्हाट इज दिस। खुद पर संदेह मत कर, खुद पर डाउट मत करना। जो व्यक्ति खुद पर संदेह करते हैं, खुद पर डाउट करते हैं, उनका कॉन्फिडेंस हमेशा लो रहता है और उनका कॉन्फिडेंस हमेशा खत्म रहता है। खुद को भला बुरा कहना, बहुत से लोग ध्यान रखना, कोई भी कार्य हाथ में लिया, कोई कार्य नहीं हुआ तो बस अपने आप को दोष देंगे, मैं तो ऐसे ही हूं यार, मेरी तो किस्मत ही खराब है, मेरे तो भगवान भी साथ नहीं है, मेरे तो माँ बाप भी ऐसे हैं, मेरी फैमिली भी सपोर्ट नहीं कर रही है। बस कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपने आप को कोसते रहते हैं, फैमिली को कोसते रहते हैं, अपने परिवार को कोसते रहते हैं, भगवान को कोसते रहते हैं। जब आप खुद को भला बुरा कहोगे, खुद को बुरा साबित करोगे, हर बात पे अपने आप को दोष देंगे, तो आपका कॉन्फिडेंस कभी भी हाई लेवल पे नहीं आएगा। जीरो है और जीरो ही रहेगा।
कोई भी गलती हुई है आपसे, कोई भी नुकसान हुआ है, कोई भी असफलता मिली है तो अपने आप को भला बुरा ना कहें। हाँ, एक्सेप्ट करें कि हाँ मुझसे गलती हुई, मैं सीखूंगा, वापस आगे बढ़ूंगा। ये तो कोई बात होती है, वरना तो कोई असफलता मिली है, कोई गलती हुई तो बस मेरे से गलती क्यों हुई, क्यों हुई, बस अपने आप को कोसना, अपने आप के लिए रोते रहना, तो आपका कॉन्फिडेंस कभी हाई नहीं होगा। ऐसे लोगों का कॉन्फिडेंस हमेशा लो ही रहता है। कुछ नया न सीखना, जो व्यक्ति बार बार कुछ न कुछ नया नहीं सीखते रहता है ना, हमेशा पुराने डरे पे ही चलते रहना, उसका कॉन्फिडेंस भी लो होता है। ध्यान रखना, दुनिया पल पल बदल रही है। बड़ी बड़ी कंपनियां भी क्या करती है, पुराने जमाने में अलग चलती है और अभी अलग चल रही है। जब उन्होंने अपने आप को बदला तो आप अपने आप को क्यों नहीं बदलते हो? समय के साथ में अपने आप को बदलना होगा, नया सीखना होगा। अगर आप पुराने ही डर्रे पर चलोगे, पुराने ही सीखे हुए कार्य को करते रहोगे तो आपका कॉन्फिडेंस नया काम करने के लिए लो होगा। इसलिए जब कॉन्फिडेंस बढ़ाना है, अपना कॉन्फिडेंस अच्छा रखना है, तो इस दुनिया के साथ में चले और नया सीखते रहें। आप अपडेट रहेंगे, आप नया सीखते रहेंगे तो आपका कॉन्फिडेंस हमेशा हाई रहेगा। बार बार अतीत को लेकर रोना रोना, बहुत से लोग क्या करते हैं, अपना पास्ट को लेकर रोते रहते हैं, अरे यार मैंने उस वक्त में वो गलती नहीं करता तो आज मैं वह होता यार, मैंने मैंने बस वो एक गलती कर दी, उस एक गलती की वजह से आज मैं यहाँ पे हूँ यार, वो गलती नहीं करता। बस आप पास्ट में जो हुआ जो उसको छोड़ो, आप पास्ट को लेकर अभी रहोगे तो आपका कॉन्फिडेंस तो लो ही हो गई ना। कॉन्फिडेंस हाई कैसे होगा? इसलिए बार बार अतीत की बातों कर अपने दिमाग में मत लाओ। जो व्यक्ति बार बार अतीत की बातों को अपने दिमाग में लाता है ना, उसका कॉन्फिडेंस जीरो रहता है, उसका सेल्फ कॉन्फिडेंस कभी नहीं बढ़ता है। बस वो हमेशा अतीत को लेकर रोना रोता है, ये मुझसे नहीं होगा। बहुत से लोगों की क्या आदत होती है, काम को देखा नहीं, किया नहीं, किसी ने अच्छा आइडिया बताया नहीं यार तू यार ये कर सकता है, ये तेरे लिए अच्छा फ्यूचर है और तू बढ़िया इसमें कर सकता है, नहीं यार ये मेरे से नहीं होगा। बहुत से लोगों की आदत होती है, काम को देखा नहीं, जाना नहीं, पहचाना नहीं, डायरेक्ट मना करना। ऐसे लोग कौन मना करते हैं? जिनके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं होता है, जिनके अंदर low confidence होता है। ध्यान रखना, जो नहीं आता है तो आप अपने आप में भाव रखिए कि हाँ नहीं आता है तो मैं सीख लूंगा, कोई बात नहीं, जो मुझे नहीं आ रहा है मैं सीख लूंगा। लेकिन हर बात में लेके कहना अरे यार ये मुझे नहीं आता है, ये मुझसे नहीं होगा, अगर बार बार आप ये करोगे ना तो आपका कॉन्फिडेंस जीरो रहेगा और आपका कॉन्फिडेंस कभी हाई नहीं रहेगा। अपनी क्षमता के अनुसार अपना लक्ष्य तय नहीं करना। बहुत से लोग क्या करते हैं, उनकी क्षमता, उनकी कैपेबिलिटी तो कम होती है और लक्ष्य ले लेते हैं पहाड़ के जैसा, और बस फिर वो लक्ष्य पूरा नहीं। कभी कभी ध्यान रखना, अपने संसाधन, अपने परिवार, अपने फैमिली के अनुसार ही अपना लक्ष्य तय करना। हो सकता है कि कभी कभी ध्यान रखना कि क्षमता के अनुसार जब आप लक्ष्य तय करते हो ना तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस रहता है, आपके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस रहता है। लेकिन जब आपके पास क्षमता नहीं, जब आपके परिवार, मान लो आपके परिवार के पास पैसे नहीं और आपने कोई बड़ा बिजनेस कर लिया और बड़ी रिस्क उठा ली और किसी कारण से वो बिजनेस सक्सेस नहीं हुआ, तो फिर क्या हुआ, आप तो रोड पे आ जाओगे ना।
तो क्षमता, अपनी कैपेबिलिटी के अनुसार ही आप अपना लक्ष्य तय करें। अगर आप अपनी क्षमता के अनुसार ही आप अपना लक्ष्य तय करेंगे ना तो तो आपका कॉन्फिडेंस बना रहेगा। और अगर आप अपनी क्षमता से आगे जाकर लक्ष्य तय करेंगे तो आपका कॉन्फिडेंस लो हो सकता है, कभी भी जीरो हो सकता है। तो ये आदतें आप जरूर ध्यान रखना। अगर ये आदतें आपके अंदर हुई तो आपका कॉन्फिडेंस ही जीरो रहेगा। आप, आप अपनी ही हरकतों के कारण अपना कॉन्फिडेंस खो दोगे और आप लाइफ में कुछ नहीं कर पाओगे।